हे गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने oppo reno 8 Pro mobile में बैक बटन को हाइड कर सकते हो, यानी कि अपने full screen gesture को यूज कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से फुल स्क्रीन को जो है आप यूज करोगे अपने इस मोबाइल में। दोस्तों आपको इस मोबाइल को फुल स्क्रीन बनाने के लिए क्या करना है, सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है और सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे की तरफ, सबसे नीचे तरफ आ जाना है स्क्रॉल करते हुए। यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको सिस्टम सेटिंग का। तो आपको क्या करना है, सिस्टम सेटिंग्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए ऑप्शन ऊपर ही मिल रहा है सिस्टम नेविगेशन। तो अब आपको सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक करना है। आप दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हो एक ऑप्शन मिल रहा है गेस्चर का, तो आपको गेस्चर पे क्लिक करना है और यहाँ पर कैंसिल कर देना है। अब गाइज ये जो है आपकी बैक बटन जो है हाइड हो चुकी है, यानी कि बटन्स आपकी जो है वो हाइड हो चुकी है। अभी आपको बैक करना होगा तो क्या करना है, इस तरफ से आपको स्वाइप करना है, यानी कि इस तरफ से स्वाइप करोगे तो आपका बैक हो जाएगा, इस तरफ से स्वाइप करोगे तभी बैक हो जाएगा, और नीचे की तरफ से आप जो है स्वाइप करोगे ऊपर की तरफ तो होम स्क्रीन पे पहुंच जाओगे, और नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ स्वाइप करके आप होल्ड कर दोगे तो आपके रिसेंट ऐप्स आ जाएंगे। यहाँ पर देख पा रहे हो कि रिसेंट ऐप्स आ चुका है। तो इस तरीके से गाइज आप जो है full screen gesture को यूज कर सकते हो अपने मोबाइल को बड़ी ही आसान तरीके से।